नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पर। तो साथियों, यूपी लेखपाल परीक्षा 31 जुलाई को जो हुई थी उसमें अभी तक बड़े बड़े खुलासे हो रहे हैं। एक एक सेंटर पे पचास पचास लोगों को नकल कराई गई है। अब इस भर्ती प्रक्रिया का क्या होगा, क्या लटकेगी, इसके बारे में बात करेंगे हम। और इसकी Revisedanswerkey और जो परीक्षा है, क्या इसकी Revisedanswerkey आएगी या परीक्षा रद्द होगी। अब देखो, सारी STF ने सारी इसका ब्यौरा, नकल तो हंड्रेड परसेंट हुई है, इसको तो आपको मालूम ही है। इसका जो ब्यौरा है सारा का सारा डिटेल है, इसका डाटा है सारा का सारा शासन को भेज दिया है। अब शासन को निर्णय लेना है, उसमें क्या करना है, चलो आओ समझते हैं, उसके बारे में बताता हूँ आपको मैं। देखो, ये पुरानी वो रिपोर्ट थी, मतलब दो तीन दिन अखबार में पहले छपी थी, लेखपाल भर्ती परीक्षा में चार स्कूल प्रबंधक बंदी। ये तो मैंने उस दिन भी डाल दी थी आपको खबर, लेकिन खबर ये नहीं है। खबर मैं आपको बताता हूँ, जो मैंने आज ये खबर लगाई है उसका बारे में। इसमें कहा गया है कि व्हाट्सएप पर पेपर मिलते ही उसे सॉल्वर कर, सॉल्व कराया गया और आंसर की की फोटो लेकर सभी केंद्रों तक पहुंचाई गई। करीब 40 से 50 अभ्यर्थियों को नकल कराई गई है। ये STF की रिपोर्ट में माना गया है साथियों, ठीक है। ने इस परीक्षा केंद्रों की नकल की रिपोर्ट अब शासन को भेज भी दी है। अब देखो, STF ने नकल की रिपोर्ट शासन को भेज दी, अब शासन को निर्णय करना है कि इसमें करना क्या है। और साथियों, मैं एक बात बता दूं आपको, इसमें 99% चांस हैं कि ये परीक्षा रद्द नहीं होगी, ठीक है। लेकिन यूपी का कोई भरोसा भी नहीं है, सारी प्रक्रिया हो जाए, DV वगैरह हो जाए तब निरस्त हो जाए, इसका कोई भरोसा नहीं है। क्योंकि आपको यूपी बीडीओ का बारे में मालूम होगा, यूपी बीडीओ सब कुछ काम होने के बाद ये परीक्षा रद्द हुई थी। और साथियों, मैं आपको एक सलाह देना चाहूँगा, अगर आपके बहुत अच्छे नंबर भी बन रहे हैं, बहुत बढ़िया नंबर, पचासी अस्सी जितने भी नंबर बन रहे हैं, तो अगर आपके नंबर अच्छे बन रहे हैं फिर भी आप अगली परीक्षा की तैयारी करो, क्योंकि कोई भरोसा नहीं है इसका क्या हो जाए, चाहे लास्ट में जाके परीक्षा निरस्त हो जाए, लेकिन होगी नहीं। 99% चांस है कि परीक्षा निरस्त नहीं होगी। और इसका जो वो Revisedanswerkey है वो 15 सितंबर तक आपको देखने को मिल जाएगी। कब तक? 15 सितंबर तक, ठीक है, देखने को मिल जाएगी एज यूजुअल। दूसरा, इसका जो रिजल्ट है वो दिसंबर में आ जाएगा DV के लिए। कब आ जाएगा? दिसंबर से पहले ही आ जाएगा। और इसका फाइनल डेट मार्च या अप्रैल 2023 में हो जाएगा, ये मार्च या अप्रैल 2023 में हो जाएगा। दूसरा एक जानकारी और बता देता हूँ आपको मैं, तो DV के लिए इसमें जो लोग बुलाए जा रहे हैं वो लगभग बुलाए जा रहे हैं 16,000, मतलब इसके भर्ती के दोगुना अभ्यर्थी इसमें बुलाए जाएंगे इस बार। रीज़न क्या है, दोगुना क्यों बुलाए जा रहे हैं? पहले अध्यक्ष ने ये कहा था कि हम डेढ़ गुना अभ्यर्थियों को बुलाएंगे, लगभग 12,000 कुछ अभ्यर्थियों को बुलाएंगे। लेकिन अब इसको डेढ़ गुना बुलाने का रीज़न बता देता हूँ। डेढ़ गुना अभ्यर्थी इसलिए बुलाए जा रहे हैं कि जो एसआई में और लेखपाल में भर्ती में कॉमन है बच्चे, जो लेखपाल में अच्छे नंबर लेके आए हैं वही लेखपाल में भी अच्छे नंबर लेके आए हैं, जो एसआई में नंबर लेके अच्छे आए हैं वही लेखपाल में आए। अब देखो, अगर एसआई की भर्ती कंप्लीट हो गई तो लेखपाल की तो खाली रह जाएगी, इसलिए दो गुना अभ्यर्थियों को बुलाया जा रहा है, उसमें अगर खाली ना रहे सीट, इसलिए, ठीक है साथियों। तो यही सब कारण थे। और इसका मैं फिर बता देता हूँ, इसमें 99% चांस हैं कि इसकी परीक्षा निरस्त नहीं होगी। 15 सितंबर तक आपको इसका Revisedanswerkey देखने को मिल जाएगी। दिसंबर में तुम्हारी रिजल्ट आ जाएगा और DV का, और मार्च और अप्रैल 2023 में इसका फाइनल हो सकता है, ठीक है। लेकिन अभी कुछ नहीं कह सकते क्योंकि शासन कब क्या निर्णय ले ले, कब परीक्षा रद्द कर ले, DV करा के कर दे, फाइनल रिजल्ट कर दे, निरस्त, कुछ भी कर सकता है। तो आप अपनी मेहनत बरकरार रखिए, चाहे पेपर अच्छा हुआ है चाहे बुरा हुआ है, आप अगली परीक्षा में जुट जाइए। धन्यवाद साथियों।